किसी ने सही कहा है कि किस्मत के भरोसे अगर बैठे रहोगे तो कुछ भी हाथ नहीं आएगा किस्मत तो फिर वही देगी जो उसने आपके नसीब में लिखा है लेकिन यह भी हो सकता है कि यदि आप कोशिश ना करो तो किस्मत आपको जो अच्छा देना चाहती थी वह भी ना दे एक सफल इंसान कभी भी किस्मत के भरोसे कुछ नहीं छोड़ता वह कुछ पाने के लिए वह सब करता है जिसकी आफशकता हो लेकिन एक सफल इंसान में क्या गुण होने चाहिएं क्या आप जानते हैं तरसल एक सफल इंसान वही है जिसमें ये तीन गुण है योग्यता, परिस्रम और इमानदारी अगर आप में इन में से एक भी गुण कम है तो शायद आप सफल नहीं हो पा सकते या शायद पाभी लें तो वह सफलता अधिक समय तक आपके पास बनी नहीं रहेगी क्योंकि सफल इंसान बनने के लिए इन तीन गुणों का होना बेहत जरूरी है तभी आप जिंदगी के हर पड़ाव पर सफलता पा सकते हैं क्योंकि सफलता जिंदगी के किसी एक चरण की जरूरत नहीं है या तो तां उम्र हमें जिंदगी का पाट बढ़ाती है सफलता एक ऐसी चीज है जिसकी वज़ा से हम कुछ पाने की चाहत रखते हैं इसी की वज़ा से हम सब महनत करते हैं और धीरे धीरे जब सफल हो जाते हैं तो अंत में एक बड़ी सफलता को अपने हाथों में पाते हैं लेकिन जब तक आपके पास बताए कि तीन गुण नहीं होंगे या आप सफल इंसान नहीं कहलाओगे या तीन गुण इतने जरूरी क्यों है और इसका क्या महत्व है यह जानने के बाद ही आप इसकी एहमियत समझ बाओगे और खुद में उन्हें तलाशने की कोशिश करोगे पहला गुण सफल होने का पहला गुण इंसान की योग्यता है अगर आप किसी कारे को करने के योग्य नहीं है तो चाहे जितनी मर्जी कोशिश कर लें आप उसमें सफल नहीं हो पाएंगे हर इंसान की अपनी योग्यता होती है कोई किसी काम में रिपूर होता है तो कोई अन्य कारियों में लेकिन इनसान को हर कारे करने के समझ हो और उसमें वा छमता हो यह अमूमन समभाव नहीं होता इसलिए जिस काम को करने के आपने ठान ली है जिसके बारे में आप सब जानते हैं समझते हैं उसे करने की तरकीब को जानते हैं तब ही आप उसे सफल रूप में कर पाएंगे, अन्यथा उसे करना समय की बरबादी ही है। दूसरा गोणा, किसी कारे में सफल होने के लिए जिसे दूसरे गोण की आवशकता होती है, वह है इंसान का परिस्रम जिहां, परिस्रम के बिना आप कुछ नहीं कर सकते हैं। किसे इंसान में परिस्रम के अधिक भावना होती है तो कोई परिस्रम को महज एक सम्मान शब्द कहकर डाल देता है। लेकिन सफलता के लिए परिस्रम का होना बेहद जरूरी है। यही चीज है जो आपको सफलता की और धीरे धीरे ले जाती है। परिस्रम इंसान में मेहनत की भावना को लाता है, उसे यह सिखाता है कि यह कार्य पुरा करना कितना जरूरी है। यदि आप एक परिस्रमी इंसान है तो आप परिस्रम के परिभाशा को बखू भी समझते होंगे। लेकिन जिस इंसान में जीवन में कभी परिस्रम ना किया हो उसे यदि किसमत का सहारा मिल भी रहा हो फिर भी वह एक ना एक दिन बड़ी ठोकर खाता ही है तिसरा गॉन तिसरा गॉन जो सफलता की और ले जाता है वह है इंसान में इमानदारी का होना इमानदारी हमें सही रास्ता दिखाती है वह चाहें मुश्कील हो लेकिन इस रास्ते पर चलकर हमें सफलता जरूर मिलती है पईमानी का रास्ता चुनकर भले ही इंसान अपना काम पुरा कर लेता है लेकिन इमानदारी का मार्गी हुसे सही सफलता दिलाता है बैमानी का उसता काम एक नएक दिन सब के सामने खुल ही जाता है और फिर शर्मनात अहसास जिन्दगी भर नहीं भूला पाता तो मित्रों अगर आपने हैं ये तीन गून तो आपको सफल होने से कोई नहीं रोख सकता मुझे पूरी आशा है कि आप भी वीडियो अच्छी लगी होगे आप इसे लाइक करें और अपने दोस्तों और परिवार के सदस्यों के साथ जरूर शेयर करें और हमारे सबी वीडियोस को रिखने के लिए हमारे सीगटो चैनल गो आजे सब्सक्राइब कर लें चैनल गड़ी वीडियो